नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सबका मेरे चैनल इंगिडेंज इंसाइड में अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें ताकि कोई भी मेडिकल प्रॉडक्ट की जानकारी हो सुरी आप तक सबसे पहले पोच स यह सब कुछ इस वीडियो में बता हूँ है तो एंड तक बने रहीएगा तो चले शुरू करते हैं ग्लेक्सो कंपणी से मार्केट करती है ग्लेक्सो स्मित लाइन और यह अल्मस्ट बीस ग्राम की ट्यूब है कैसे क्या काम करती है दाद, खाज, खुजली, इचिंग, इरि betamethasone डाला गया है, gentamicin डाला गया है, और my Tracy यह और लगा है, तीन दवाई इसमें डाली गई है, betamethasone, पहले पहली दवाई के बारे में बात करता हूँ, यह दवाय क्या करती है, betamethasone एक steroid है, जैसे इंडु गाद खाज, खुज़ी, इचिंग, इरिदेशन या fungal infection है जैसे ही आप इस दवाई को उस जगा पर लगाते है, Beta Meethasone क्या करता है, दात खाज खुजली हटाने वाले किटानों आपके कोज भी काम नहीं करता है, कोई भी Funcal Infection पर Beta Meethasone काम नहीं करता है, यह क्या काम करता है Beta Meethasone, बेटा मितासोन सिर्फ खुजली की एसास को गायब करता है दात खाज खुजली के मरीज क्या करते हैं यूजरली जब दात खाज खुजली होती है तो खुजा खुजा के या इचिंग कर करके उस जगा को खाज खुजली की जगा से सीधा जखम कर देते हैं जो नाकुन की वज़े से जखम हो जाता है कुजली हो के उसकी वज़े से जखम ना हो इसकी वज़े से डॉक्टर बेट्णोवेड जी एंड क्रीम लिखते हैं क्यूंकि बैटामिथासोन जैसे ही आप लगाते हैं तो आपको खाज-खुजली का एसास खतम होता है लेकिन वह डाली गई है सिर्व एसास घटाने के लिए अच्छा है लेकिन विमारी घटाने के लिए नहीं तो एसास अगर इम्मीजेट रिफ चाहिए तो बैटामिथासोन इसी काम आता है कि दाथ-खाज-खुजली का एसास खतम हो जाता है जिसकी वज़े से पेशन खुज जाता नह है और उसकी वज़े से जखम नहीं होता है जेंटामाइसन एक अच्छा सोफ्रामाइसन टाइप ट्यूब है जो जीएम बेत्नोवेड जीएम में डाले गया है जेंटामाइसन जखम बरने का काम करता है तो अगर दाथ-खाज-खुजली करके थोड़े जख्खम चमडी करता है तो जो भी कीटानू आपको दाधखाज कुजली देते इसा गाम चकरते हैं यहीं उपने करता है तो यहीं करता है प्लव्य जिया गयाaking कटा ट्यूब गर अभी स्रुप्रे का ट्यूब है यह और ऐसे दिखता है बेटनोवेड जी एम ट्यूब बीस ग्राम का ट्यूब है ग्लेक्सो कंपनी से मार्केट कर रही है और आपको इसे दिन में दो बार लगाना है सुबह और राथ स्टेराइडल क्रीम आपको कैसे लगाना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ चेह ऑफ़ एक्जांपल और आ इसे बहुत ध्यान से लगाना है और जैसे में आपको बता रहा हूं वैसे ही इसको लगाना तिन में वार सुभे तो जैसे मैं आपको बता रहा हूं, for example, अगर आपको fungal infection यहां है, तो आपको इसे क्या करना है, सिर्फ एक हल्की सी एक एक ऐसे लकी टाइप आपको ले लेना है, और आपको इस उंगली में ऐसे करके आपको इसे फैला देना है, सिर्फ आपको फैला देना है, रगड़ना न रगड़ना गिसना नहीं है, दिन में दो बार लगाना है, आपको सुबह नाने के बहुत और रात को सोते समय, और इसके साथ आपको दाथ खाज खुझली फंगल इंफेक्शन का बाकी का इलाज भी चालू रखना पड़ेगा, क्यूंकि अक्यला बेटनोवेट जी एम क्री क्रीम दाथ खाज खुझली हटाने के कारगर नहीं है, तो अगर आपको दाथ खाज खुझली इचिंग इरिटेशन का प्रॉब्लम है, तो अकेला बेटनोवेट जी एम क्रीम कारगर नहीं होगा, आपको और भी ट्रीटमेंट जैसे दवाईया, क्याप्सूल लोशन लगा आना पड़ेगा, ताकि और भी अच्छे रिजल्ट्स मिल पाएं, तो दोस्तों बेटनोवेट जी एम क्रीम में आपको पूरा समझा दिया है, इससे डरने की जरूरत नहीं है, बहुत सारे यूट्यूबर्स आपको बताएंगे, इसमें स्टिरोइड है, मर जाएंगे, ऐस कुछ भी नहीं होता है, इसके कोई साइड एफेक्ट नहीं है, सिर्फ इसको इस्तमाल करने आना चाहिए, आज के लिए इतना ही दोस्तों, शुक्रिया